नमस्कार, आप सुन रहे हैं नो रूप, नो दिन, नो कथाएं अशोक हमराही के साथ नोरात्र भगवती जगदंबा की आराधना का पर्व है प्रत्मा से नौमी तिथी तक हर तिथी को मा भगवती के अलग-अलग नो रूपों की पूजा आराधना की जाती है और मा के स्वरूप की कथा सुनी जाती है नौरात्र की प्रतमा तिथी को मा शैल पुत्री, दुदिया को मा ब्रमचारणी, तृतिया को मा चंदरघंडा, चतूर्थी को मा कूश्मांडा, पंचमी तिथी को मा इसकंद माता, सश्टी को मा कात्याईई, सप्तमी को मा काल रात्री, अश्टमी तिथी को मा महागवरी और नवमी को मा सिध्धिदात्री की पूजा की जाती है। इस प्रकार नौरात्र का हर दिन देवी भगवती की इन्ही देशिष्ठ रूपों को समर्वित है। नौरात्र की नवमी तिति को मा भगवती के सिध्धिदात्री रूप की पूजा अर्चना की जाती है। शुरा सम्पून कलशम रुधराप लुत्मेउचा दधानाम हस्त पद्मा भ्याम कूश्मान्डा शुवदास्त में शी दुर्गा का चतुर्थ रूप मा कूश्मान्डा है अपने उदर से अंड, अर्थात, ब्रम्हांड को उत्पन करने के कारण इन्हें कूश्मान्डा देवी के नाम से पुकारा जाता है नौरात्र के चतुर्थ दिन इनकी पूजा और आराधना की जाती है और मा कूश्मान्डा की कथा सुनी जाती है पुराणों के अनुसार एक बार देवर्ष नारद ने भगवान विश्म से प्रश्न किया भगवन कृप्या मेरी शंका का समाधान करें आप तीनों देवों से बढ़कर भी कोई पूजनीय देवी शक्त है क्या जिसकी साधना में आप भगवान शिव और पितामह ब्रंभा प्रायार लीन रहते हैं भगवान विश्म ने उत्तर दिया महा मुने वास्तों में ब्रंभाजी स्रष्ठी के रचना कारे में मैं पालन पोशन के कारे में और महादेव स्रष्ठी के संहार के लिए जिन महाशक्ति के निर्देशों का पालन करते हैं, वो आदिशक्ति देवी हैं. जब स्रिष्ट की रचना नहीं हुई थी, उस समय अंधकार का सामराज्य था. देवी, जिनका मुख मंडल सैकनो सूरी की प्रभा से प्रदीप्त है, उस समय प्रगट हुई. उनके मुख की मुश्कराहट से स्रिष्ट की पल के जपकनी शुरू हुई. और जिस प्रकार फूल में अंड का जन्म होता है, उसी प्रकार कुसुम अर्थात फूल के समान मा की ह प्रभासी से स्रिष्ट में ब्रम्भांड का जन्म हुआ. देवी कुश्मान्डा का निवास सूर्य मंडल के मध्य में है, और वो सूर्य मंडल को अपने संकेत से नियंत्रित करती है. संपोर्ण ब्रम्भांड इनी पराशक्त के उदर में इस्थित है. इसी लिए इन्हे द देवी कुश्मान्डा इस चराचर जगत की अधिश्ठात्री देवी हैं. समस्त चल अचल पदार्थों में और हर प्राणी में जिस चेतना रूपी प्राण का संचार होता है, वो चेतना ही मा कुश्मान्डा है. जो अपने सभी भक्तों के कष्टों का विनाश करती हैं, उ उन्हे सुख सवभाग्य और आरोग्य प्रदान करती हैं, यही स्त्रष्टी की आदि स्वरूपा, आदि शक्ती हैं. दुर्गा शप्त शती के कवच में भी वर्नित है, कुश्मा कुश्मा त्रिविधताप युदः संसारा स अंडे मांस पेश्याम मुदर रूपायाम यस्या सा कुश्मान्डा. अर्थात वो देवी जिनके उदर में त्रिविधताप युद्ध संसार स्थित है, वो कुश्मान्डा हैं. देवी कूश्मांडा अश्ट भुजा से युप्त हैं अता इन्हें देवी अश्ट भुजा के नाम से भी जाना जाता है देवी अपने हाथों में कमंडल, धनुश्बान, कमल का पुश्प, अमरित से भरा कलश, चक्र, गदा और कमल के फूल के बीच की माला लिये हुए है ये माला भक्तों को सभी प्रकार की रिद्ध सिध्ध देने वाली है देवी अपने प्रियवाहन सिंग पर सवार है नौरात्र के चोथे दिन शद्धा पूर्वक देवी कूश्मान्णा की उपासना करने और माता की कथा सुनने से सभी प्रकार के कष्ट रोग शोप का अंत होता है और आयू, यश, बल और स्वास्थ में व्रिद्धी होती है अपनी मंद हसी से ब्रम्भांड रच दिया अपने तेज से जीवन में प्रकाश भर दिया सूरज की आभा से दमके मा का रूप सदा आदि शक्ति हैं, आदि स्वरूपा, देवी कूश्मान्डा ओम देवी कूश्मान्डा ए नमः अगर नौ रूप, नौ दिन, नौ कथाएं सिरीज का ये एपिसोड आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों और जानने वालों से ये सिरीज शेयर करना न भूलें अपने सुझाव यानी सजेक्शन्स के लिए इंस्टाग्राम पर आकर हमें टैग करना और बताना न भूलें एट अशोक हमरा है